एक लड़के को अपने नेबर में रहने वाली लेडी अच्छी लगने लग जाती है उसके बारे में उसने और भी जाना तो बहुत सारे राज बाहर आए Hello friends, आज मैं आपको American Affair 2008 की एक Hollywood movie explain करने वालो ये एक coming of age movie है अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा बिना किसी दरीके explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हम अमारे main character Adam को देख सकते है Adam अपने स्कूल में था वो अपने फ्रेंड से कहता है कि वो लड़का तुम्हें गे बुला रहा है कि इसके बारे में तुम कुछ भी नहीं करोगे वैसे भी तुम कुछ कर भी नहीं सकते इस तरीके से जिडाने के बाद Adam के फ्रेंड ने उस लड़के को बहुत मारा जब ये फाइट खदम हुई तो Adam को भी मारता है Adam है Catholic स्कूल में बढ़ता है तो वहाँ की सिस्टर वहाँ पर आए और इन दोनों को लेकर जाती है इन दोनों को एक दिन के लिए डिटेंशन में डाल दिया गया था Adam का फ्रेंड उससे बहुत ही गुसा था क्योंकि उसकी वज़े से ही फाइट हुई थी Adam भी रेलाइस करता है कि उसका एक करना बहुत ही गलत था तो उसे हो सौरी भी कहता है आज जो फाइट हुई थी इसमें Adam का टीथ तूट चुका है वह घर जाकर इसे गल्यू से चिपका लेता है रात में डिनर करते वाग कुछ न्यूड मैगजिन्स वो पढ़ रहा था तब यह अपनी नेवर पर उसकी नजर बढ़ती है उसकी नेवर हमारी और एक मेन क्यरेक्टर है जिसका नाम है कैथरीन कैथरीन किसी आदमी के साथ थी उसने कुछ जादा पहना नहीं था एक दिन जब वो घर पर नहीं थी तो जाकर उसका मेल वो लेकर आया इस मेल में उसे प्रेजिडेंट कैनेडी का लेटर मिलता है यह हमारी स्टोरी उस टाइम की है वो जब मेल बढ़कर बाहर आ रहा था तो कैथरीन ने उसे नोटीस किया वो पुछते हैं तुम यहां कर क्या रहे हो एडम ने कहा कि मैं कुछ काम ढूंड रहा हूँ मुझे यूरोप पर ट्रीप पर जाना इसके लिए थोड़े से पैसे अगर मेरे पास होगे तो अच्छा होगा अगर आपके बास कोई काम है तो मैं सब कुछ कर सकता हूँ कैथरीन ने उसे घर में इन्वाइट किया पुछती है तुम क्या कर सकते हो एडम ने कहा क्यूजल जो भी चीज़े होती है घर का काम, गार्डन यह से मैं मैंनेज कर सकता हूँ कैथरीन भी एडम को गार्डन का काम देने के लिए मान जाती है कैथरीन की घर में उसका और प्रेजिडन केनेडी का फोटो था कैथरीन गहती कि वो मैरा फ्रेंड है प्रेजिडन केनेडी का फ्रेंड होना यह बहुत ही बड़ी बात थी एक बार जब Adam की मदर प्रेजिदेंट से मिली थी तो बहुत ही ज़ादा एक्साइट थी Adam राज में हमेशा Catherine को खिड़की से देखता है उसके फोटोस भी लेता है अगली दिन स्कूल में Adam की फ्रेंड फेथ उससे बात करती है उसे लाइक करती थी तो आज शाम उसने अपने घर पर उसे बुला लिया बहाना तो सिर्फ म्यूजिक सुनने का था ये बात कर बात है उससे पहली वहाँ पर सिस्टर आगे Adam के कान कीच कर उसे वहाँ से लेकर जाती है घर आने पर Adam Catherine के पास पोच्छता है उसे कहता है कि आपने मुझे गार्डन का काम दिया था Catherine के घर में Adam ने बहुत सारी पेंडिंज देखी ये सब Catherine की पेंडिंज थी Adam कहता है इसमें तो सिर्फ मुझे कलर दिखाई दे रहे है उसे कुछ भी लोग वेकर आप कुछ भी इसमें दिखाई नहीं देते Catherine कहती है तुम्हें उसमें जो भी देखना है वो तुम देख सकते हो वैसे भी इसका फॉर्म डेड़ हो चुका है इसका मतलब है इस स्लोली स्लोली मर रहा है वो फिर Adam को अपनी गार्डन दिखाने के लिए लेकर गई एक बहुती ब्यूटिफुल गार्डन थी पर Catherine कहती है मुझे इससे पूरी तरीके से मिटा देना है इसके बाद वो फिर से प्लान करेगी Adam भी समझ गया कि इस गार्डन के फुल मूर्शा जाते है इस वज़े से Catherine इसे फिर से बनवा रही है Adam गार्डन में काम करने लगया और थोड़ी देर बाद Catherine उसके पास है और वो बहुती अच्छे से ड्रेस थी Adam गहता है आप बहुती ब्यूटिफुल लग रही हो Catherine हस्ती है और वहाँ से चली जाती है Adam जब रात में घर पर है तो उसकी मदर फादर नोटिस करते है उसके कपड़े बहुती ज़्यादा खराब है वो Catherine के लिए अब काम करता है इसके बारे में उसने उन्हें बता दिया इस बात से उसकी मदर बहुती ज़्यादा अफसेट हो गई थी उसे समझाती है कि Catherine एक अलग टाइप की लेडी है तो हमारी तरह नहीं है उसने बहुत ही अलग-अलग चीज़े की हुई है उसे इंडारेक्ली बता रही थी कि Catherine का कैरेक्टर अच्छा नहीं है Adam कहता है कि आप नहीं तो कहा था कि मुझे कुछ पैसे कमाने चाहिए ये बाद Adam के फादर को भी सही लगी वो कहते है तुम काम तो कर सकते हो पर काम हो जाने के बाद डारेक्ली घर पर आना आजरात फिर से Adam Catherine के घर के सामने नज़र रख रहा था तो उसने देखा कि बहुत बड़ी बड़ी गार्डिया खड़ी हुई थी उसने अपने दूरबिन लगा कर देखी तो प्रेसिडंट कैनेडी को वहाँ देखता है वो इस बात से शौक्ट हो गया अगले दिन गार्डन पर काम करते हो उसने कैथरिन से कहा कि आप जब बोल रही थी कि प्रेसिडंट कैनेडी आपका फ्रेंड है तो आपने बहुत ही सच कहा था मैंने कल रात उन्हें आपके घर में देखा कैथरिन गुस्ता आओकर बोल थी इस बारे में तुम भूल जाओ कभी भी इसके बारे में किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए कुछ चीज़े प्राइवेट रखनी चाहिए अडम का उपने पैरंट से पता चला था कि कैथरिन का भी एक बेटा था इसके बारे में भी उससे पूछ लेता है कैथरिन गहती कि अब वो तुमारी एज का होता वो बहुत ही स्वीट था कैथरिन एडम को अपने बेटे का दरा समझती है या एडम को अच्छा नहीं लगता दोनों की बातों से में पता चलता है कि कैथरिन और उसका हस्बन इन दोनों में फाइट है थोड़ी देर में जब कैथरिन गह से बाहर गई तो एडम उसका पीछा करता है कैथरिन आज लूशेन से मिलने के लिए गई थी लूशेन एक्च्छल में कैथरिन के एजेंसी के लिए काम करता था इनके एजेंसी इंफ्लुएंशल लोगों को जैसे प्रेजिडन बहुत बड़े बिजनेसमेन इन लोगों को लड़के सप्लाइ करने का काम करती है लूशेन कैथरिन को प्रेजिडन कैनेडी को कुछ बताने के लिए कह रहा था वो एक पॉलिटिकल बात को लेकर प्रेजिडन को कुछ समझाना चाते थे पर कैथरिन की उससे उस तरीके से बात नहीं होती है कैथरिन कहती है कि वो मेरा कुछ भी सुनने ही रहा उसरा जब वो प्रेजिडन से मिली थी वो लास्ट टाइम था आज शाम फेट ने एडम को अपने घरवर बुलाये था उसके घर पर जाता है ये म्यूजिक सुनते है और फिर किस करने लग गे किस करते करते एडम का दाथ निकला है जो उसने गलू से चिपका हुआ था ये फेट को बहुत ही घटिया लगा कहती है इस दाथ को तुम फिक्स करवा दूँ इसके बाद हम फिर से मिलेंगे जब एडम ने अपने पैरेंट्स को बात बता है कि उसका दाथ तूट चुका है तो उस पर वो बहुत जादा गुसा हो गए थे उन्हें लगता है कि इसके बारे में उसे पहले बताना चाहिए था वो कैतरिन के घर पर काम कर रहा है तूट के बारे में नहीं बताया इन सब बातों से मदर बहुत ही अपसेट थी एडम भी अपसेट होकर कैतरिन के घर के बाहर खुम रहा था उसने अंदर देखा कि पार्टी चल रही है वो खिड़की से देखने लग गया तबी कैतरिन का हस्बंड जिसका नाम है ग्राहम यह उसे पकड़ लेता है उसने कहा कि इस तरीकी से नज़र रखना गलत बात होती है मैं तुम्हें जेल में भी डाल सकता हूँ उसे पकड़ कर घर के अंदर लेकर आया कैतरिन अपने फ्रेंज के साथ ड्रक किये थे ग्राहम उसे कहता है कि तुम्हें हो क्या क्या तुम इतनी दूर क्यों चली गई कैतरिन गहती है हमारे बेटी की डेथ हो जाने के बाद तुम्हें मेरा खैल रखना चाहिए था ग्राहम भी यही बात चाहता है वो फिर से अपने फैमिली को पाना चाहता है पर इन दोनों में बहुत बड़े जगडे थे ग्राहम नहीं कैतरिन को प्रेजिडन के साथ इंटिमेट होने के लिए कहा था कैतरिन कहती कि हमने जो भी किया इसके बार में सब लोग को बता है और सब लोग हम पर रहसता है घ्राहम को भी बड़ा लगा और वहां से चला जाता है अगली दिन ओडम ने ग्राहम पर भी नजर रखी घ्राहम इस बार लुशैन से मिल रहा था ये दौनों डिसकास कर रहे थे की कैतरिन का किया क्या जाए ग्राम लुशियन से खहता है कि कैथरिन के पास एक डायरी है उसके साथ जो भी होता है इस सब के बार में उसमें लिखती रहती है ये डायरी होना एक बहुत ही बड़ा रेस्ट था पर एक कैथरिन के लिएक सेफटी है अगर उसकी एजनसी ने उसे हट करने की कोशिश की तो स सारी चीजों एक्सपोस कर सकती है इस डायरी के बार में सुनने के बाद कैथरिन जब घर पर नहीं थी तो एडम उसके घर में आ जाता है डायरी को ढूंड लेता है अजानक से कैथरिन भी किसी और के साथ वहाँ पर पहुश गई थी एडम क्लोजेट में चुप गया और उ और उसके सब फ्रेंड्स की पार्टी थी इसमें वो एक गेम केलते जिसमें एडम और फेट को दोनों को एक मिनिट के लिए क्लोजेट में जाना पड़ता है अडम ने फेट से कहा कि मैंने अपना टूथ फिक्स कर वा लिया है इसके बाद वो किस करने लग गये जिस तरीके के लिए पहुच जाता है वो बाहरी बारिश में भीक रही थी वो एडम को देखकर उसके साथ घर में आती है वो ड्रिंग ले रही थी तो उसने एडम को भी ड्रिंग ओफर किया इसके बाद वो एडम के साथ पेंट करने लग गये अडम ने कैथरिन को किस करने का अबर कैथरिन ने उसे रोक लेती है इसके बाद इस दोनों पेंट से ही खेलने लग गये सुबा मौर्निंग में हम देखते हैं कि एडम के बैरन डिसकस करे थे एक एडम के फादर का एक निव जगा पर ठांसपर हुआ था मदर एडम के लिए ज़रा वरीर थी को अकेले उस इसके तरीके से मैनेज करेगी जब उसे उठाने के लिए गई तो इसके सारे कपड़े कलर से भरे हुए थे इस बात पर वो बहुत जादा गुस्सा हो जाती है और रात में कैथरिन के पास था ये बात पता चलने के बाद वो फादर से कहती है कि अभी के भी उसके पास जा उसे कहो कि अडम से कोई भी ओर रिलेशन्शिप ना रखे अडम को कोई भी काम करने की ज़रूद नहीं है फादर जब कैथरिन के बास पोचे तो लुशियन वहाँ पर आय हुआ था लुशियन उसे बात करता है तो फादर के बारे में लुशियन को सब चीज़े पता थी य पर पर आने पर फादर वे अडम पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए थे वो कहते हैं कैथरिन से कोई भी रिलेशन्शिप अब तुमें नहीं रखनी है तुम स्कूल जाओगे और सिधा घर पर आओगे आज लुशियन को समझा रहा था कि तुम प्रेजियन को समझाने क कोशिश करो कुछ ना कुछ तो चीज़े बदलनी चाहिए वरना प्रेजिडन को यह बदलना पड़ेगा कैथरिन समझ गए कि कुछ ना कुछ तो गडबर होने वाली है उसने प्रेजिडन को कॉल करकर वान करने की कुशिश की पर उसे पूरी तरीके से उग्नोर कर रहे थे दात में वाइट हॉस पर भी जाकर आती है वहाँ के गार्ड से उसने बुचा अगर प्रेजिडन को कोई गोली माय रहा हो क्या तुम उसके सामने आ जाओगे गार्ड गहता है मैं मेरी डूटी ओनेस्ली करूंगा इसके बाद मुवी में प्रेजिडन कैनेडी का थी मोगे का फायदा उठाकर एडम कैथरीन के साथ इंटिमेट होना चाता था पर कैथरीन गुस्सा आओकर उसे वहां से निकाल देती है कैथरीन को पता चला कि उसकी नोटबुक गायब है यह उसके लिए बहुत इंपोर्टन थी वह एडम के घर पर आई पर मदर उसे बा खोगी कैथरीन कहती है कि जब मैंने तुम से शादी की थी तुम बहुत ही अलग परसन थे अब तुम क्या बन चुके हो ग्रहां में कहता कि प्लीज मुझे माफ कर तो फिर से उसके साथ नई जिंदघी स्टार्ट करना चाता है कहता है हम इन सब से दूर एक अलग कंटरी मे चले जाएंगे, कैतरिन भी इस बात के लिए मान की, शाम में उलुशन से मिलने के लिए जाती है, उसे कहती है, तुम्हें नोटबुक में नहीं देने वाली, वो नोटबुक मेरी एक सेफटी है, अगर मुझे किसी ने भी हाम करने की कोशिश की, तो सारी चीजे में एक्सपो कर सकती हूं, लुशन कहता है कि मैं उस नोटबुक को ढूंड लोंगा, मुझे बता है कि तुमने उसे छुपाई हुए है, किसी ऐसे आदमी के पास, जिस पर मैं शक भी नहीं करूंगा, लुशन को पता था कि डायरी एडम के बास है, कैतरिन इस बात से बहुत ही डर गी, लुशन के पास आती है और कहती है, प्लीज वो डायरी मुझे वापस करतो, अब मैं यहां से चली जाने वाली हूँ, लुशन कहता है कि तुम क्यों जा रही हूँ, वो गहती है कि लाइफ में परपस ढूंडने के लिए, मेरा बेटा, मेरा आर्ट, यह सब चीज़े मेरी ल लुशन घर पर आकर कैथरीन की डायरी लेकर गया था, एडम कैथरीन की घर पर बहुचा तो वहां लुशन है, उसने उस डायरी को जला दिया, लुशन एडम से गहता है कैथरीन जारा डिस्टब थी, उसने अपनी लाइफ अच्छी दरीगे से जीए, और लास्टली वो ज तरा कनफियूस्ट हो कही थी, जो तुमने पढ़ा और देखा, इसके बारे में किसी को भी मत बता ना, एडम पुछता है कि कैथरीन का है, लुशन ने कहा कि आज तो तुम मिलने वाले थे, एडम उसी जगह बर कैथरीन से मिलने के लिए पहुचा, पर कैथरीन की नीचे ग भी किया इसका उसे बहुत रिग्रेट होता है, गर पर आने के बाद उसे गैथरीन से एक कुरियर मिला, उसने मरने से पहले एडम के नाम पर एक कुरियर कर दिया था, इसमें पेंटिंग के अलग-अलग पार्स थे, इस पार्स को जोडने के बाद एडम की पिक्चर बनी, कैथरीन के डेट के बाद एडम को समवाट एक क्लोजर मिल जाता है, इस एक्सपरियेंस से उस सिखेगा और आगे बढ़ेगा, इसे के साथ ये मुवी एंड हो जाती है, अगर आपको वीडियो चलागा, तो प्लीज इससे लाइक कर दिजेगा, ये बहुत सारे मुवीज ल